हेलो दोस्तों, welcome to my channel BRA EDUCATION CENTRE। मैं इंजीनियर ब्रजेश भारती आपको एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल में स्वागत करते हैं गाइस। तो गाइस, जैसे कि मैं भारत के अनुसूचियों अनुसूचियां वाला video with concept with trick के साथ अपलोड कर दिया हूं गाइस। जो भी उसका वीडियो ना देखे हो गाइस, वो मेरे राइट हैंड थंबनेल में राइट हैंड आई बटन शो हो रहा होगा गाइस, तो वहां पे आप जा कर के देख सकते हैं। बहुत ही शानदार तरीके से पढ़ाया हूं गाइस। तो इसमें मैं आज वीडियो कराऊंगा कि भारत के अनुसूचियों का एमसी, MCQ type question, ठीक है गाइस, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगा गाइस। इसमें बहुत शानदार तरीके से कराएंगे, तो आइए देखते हैं। ठीक है गाइस, जैसे पहला क्वेश्चन है गाइस, वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? वर्तमान में पूछा है गाइस कितनी अनुसूचियां हैं। देखिए गाइस, जब हमारा संविधान बना तो मूल संविधान में आठ अनुसूचियां थी, अब प्रेजेंट टाइम में बारह अनुसूचियां है गाइस। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन सी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है गाइस, तो वर्तमान में पूछे तो गाइस बारह हैं और मूल संविधान में पूछे तो आठ अनुसूचियां थी। ठीक है गाइस, तो आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, संविधान सभा की प्रारूप समिति द्वारा प्रस्तुत प्रारूप संविधान में कितनी अनुसूचियां थी? तो मूल संविधान की ही बात कर रहा है गाइस, जैसा कि अभी मैं बताया हूं, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन बी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आठ। मूल संविधान में आठ अनुसूचियां थी। ठीक है गाइस, तो बहुत ही शानदार तरीके से मैं वीडियो में कराया हूँ गाइस, कैसे हम इसको याद करेंगे उसकी ट्रिक भी बहुत शानदार तरीके से बताया हूँ। तो वो वीडियो जो भी स्टूडेंट ना देखे हो तो वहां पे जा करके देख सकते हैं गाइस। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां थी? तो वही मूल संविधान की बात कर रहा है गाइस, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन, ऑप्शन बी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां थी? ये रिपीट, रिपीट क्वेश्चन है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची जोड़ी गई? किस संविधान संशोधन के तहत? देखिए गाइस, हमारा संविधान छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को बन के तैयार हो गया था गाइस, जो कि लागू हुआ था, जो कि लागू हुआ था गाइस छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। ठीक है गाइस, जैसे संविधान लागू होने के बाद तुरंत एक साल बाद उन्नीस सौ इक्यावन में हमारा प्रथम संशोधन करने की जरूरत पड़ गई, तो उसी में जो है प्रथम अनुसूची जोड़ी गई, जिसको नौवीं अनुसूची कहते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइज ऑप्शन ए, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है गाइज, तो आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज।
52वें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में कौन सी अनुसूची को भारतीय संविधान में शामिल किया गया गाइस? तो पहला ऑप्शन है नौवीं, दूसरा है दसवीं, तीसरा है ग्यारहवीं और चौथा है बारहवीं। तो देखिए इसका हो जाएगा गाइस फिफ्टी टूवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ पचासी के तहत गाइस जो दसवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। ठीक है गाइस, तो आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? देखिए गाइस, तिहत्तरवें संविधान पूछ रहा है संशोधन, ठीक है, तो इसका ग्यारहवीं, ठीक है गाइस, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ग्यारहवीं पंचायती राज जो, ठीक है, लोकल गवर्नमेंट। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, चौहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, देखिए ऑप्शन क्या क्या है, नौवीं अनुसूची, दसवीं अनुसूची, ग्यारहवीं अनुसूची और बारहवीं अनुसूची। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइज ऑप्शन डी, बारहवीं अनुसूची। ठीक है, चौहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत बारहवीं अनुसूची को जोड़ी गई थी। ठीक है गाइज, तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइज, नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की द्वितीय अनुसूची का संबंध किससे है? देखिए बहुत ही शानदार तरीके से मैं आप लोगों को ट्रिक बताया था कि दूसरी अनुसूची को कैसे लर्न कर सकते हैं हम। दूसरी अनुसूची की बात आएगी, देखिए गाइस वेतन से संबंधित है, ठीक है गाइस, वेतन से संबंधित है। तो इसको लर्न कैसे मैं बताया हूँ कि वे, जो पैसा, वेतन का मतलब क्या होता है गाइस, पैसा। पैसा दो तरीके से आदमी कमाता है, एक ईमानदारी से, एक बेईमानी से। तो इस, इस तरह से आप याद कर सकते हैं कि अगर दूसरी अनुसूची की बात करेंगे ना गाइस, तो वो वेतन, ठीक, वेतन भत्ते से हो जाएगा। ऑप्शन इसका करेक्ट डी हो जाएगा। ठीक है गाइस, तो आइए आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, भारत संघ, संघ में शामिल राज्यों और संघ शासित क्षेत्रों का उल्लेख भारतीय संविधान के किस अनुसूची में है? ऑप्शन दिया है गाइस, प्रथम अनुसूची, द्वितीय अनुसूची, तृतीय अनुसूची, चतुर्थ अनुसूची। तो देखिए गाइस, भारत संघ में शामिल राज्यों और संघ शासित क्षेत्रों का उल्लेख, इसमें ऑप्शन गलत हो गया है गाइस, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सातवीं, सातवीं अनुसूची। ठीक है गाइस, सातवीं अनुसूची इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, इसको करेक्ट कर लीजिए, इसमें सातवीं अनुसूची होना चाहिए, ऑप्शन गलत दिया हुआ है। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा गाइस, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, राष्ट्रपति राज्यों के राज्यपालों, सर्वोच्च न्यायालय तथा उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों, संसद तथा राज्य विधानमंडलों के अधिकारियों, भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक आदि के वेतन के संबंध में प्रावधान संविधान की किस अनुसूची। इतना बड़ा दे दिया गाइस। देखिए वेतन से संबंधित कौन सा हमारा अनुसूची है, तो अनुसूची दो, ठीक है, द्वितीय अनुसूची, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस, ठीक है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची का संबंध है, पहला ऑप्शन है राज्यसभा में प्रतिनिधित्व से, दूसरा ऑप्शन है शपथ तथा प्रति, प्रतिज्ञान से, तीसरा ऑप्शन है भाषाओं से, चौथा ऑप्शन है महत्वपूर्ण पदा, पदाधिकारियों के वेतन एवं भत्ते से, ठीक है गाइस। तो तीसरी अनुसूची का संबंध इसका शपथ से हो जाएगा ऑप्शन बी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शपथ से। मैं कैसे बताया हूँ गाइस, देखिए तीसरी अनुसूची में शपथ में कितने वर्णमाला है, तीन, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इस, इससे आप याद रख सकते हैं कि सब जो तीसरी अनुसूची में शपथ का वर्णन है, ठीक है गाइस। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, संविधान की किस अनुसूची में प्रत्येक राज्यों तथा संघ राज्य क्षेत्रों के लिए राज्यसभा में स्थानों का आवंटन, राज्यसभा की सीटों का आवंटन किस अनुसूची में है, ये पूछा है गाइस, ठीक है। तो पहला ऑप्शन है प्रथम अनुसूची, दू, दूसरा है द्वितीय अनुसूची, तृतीय अनुसूची, चतुर्थ अनुसूची। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन डी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है गाइस। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से भारत के संविधान के किस एक अनुच्छेद या अनुसूची का संबंध स्वशासी जिला परिषदों से है। तो पहला ऑप्शन है आठवीं अनुसूची, दूसरा अनुच्छेद तीन तीन सौ सत्तर, तीसरा छठी अनुसूची और लास्ट है अनुच्छेद 250। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी आठवीं छठी अनुसूची, सॉरी छठी अनुसूची इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है गाइस। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में बाईस भाषाओं का राजभाषा, बाईस भाषाओं का दर्जा प्रदान किया गया है, इन राजभाषाओं का उल्लेख किस अनुसूची में है। तो भाषा से संबंधित आठवीं अनुसूची। देखिए गाइस मैं ट्रिक बताया था ना कि हमें कितनी भाषा सीखनी है, हमें आठ भाषा सीखनी है, ये हमें ध्यान रखना है। तो आ, ए, भाषा से संबंधित कौन सा हो जाएगा, आठवीं अनुसूची, इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन बी, ठीक है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी अधिनियम को संविधान की किस अनुसूची में सम्मिलित करने पर उसकी वैधता को किसी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती है गाइस। तो देखिए पहला ऑप्शन है पांचवी अनुसूची, दूसरा आठवीं अनुसूची, नौवीं अनुसूची, दसवीं अनुसूची। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नौवीं अनुसूची। देखिए गाइस नौवीं अनुसूची क्या है, भूमि सुधार से संबंधित है ना कानून। तो इसमें क्या होता था, पहले क्या होता था जब ये अनुसूची नहीं बनी थी तो जैसे सरकार के कोई भी प्रोजेक्ट होता था, तो मान लीजिए हाईवे ही ले जाना है या कोई प्रोजेक्ट ले जाना है, तो ये किसी भी हाईवे को ले जाना है तो ज़मीन जिसकी होती थी, जो भी मालिक होता था उसको तो ज़मीन देने से इनकार कर देता तो पूरा प्रोजेक्ट जो है उनका सरकार का एकदम बेकार हो जाता था। तो इसलिए ये संविधान संशोधन करके नौवीं अनुसूची जोड़ी गई कि कोई भी प्रोजेक्ट है अगर जा रहा है तो अगर सरकार सरकार चाहे किसी भी ज़मीन को ले सकती है, ठीक है, उसका मुआवजा देती है सरकार, ठीक है गाइस। तो बहुत ही अच्छा नियम है नौवीं अनुसूची। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, किस राज्य के आरक्षण विधेयक को नौवीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया है? पहला ऑप्शन है तमिलनाडु, दूसरा कर्नाटक, तीसरा उत्तर प्रदेश और चौथा उड़ीसा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस ऑप्शन ए तमिलनाडु, ठीक है गाइस। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आंध्र प्रदेश से अलग कर एक नए राज्य तेलंगाना का गठन हुआ, इस इससे भारतीय संविधान की किस अनुसूची में परिवर्तन होता है? देखिए गाइस, देश राज्य यूटी की बात होगी तो अनुसूची एक, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता संबंधी विवरण संविधान की किस अनुसूची में दिया गया है? देखिए गाइस, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दसवीं अनुसूची। दसवीं अनुसूची किससे संबंधित है? दल बदल संबंधित कानून से, ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान की दसवीं अनुसूची किससे संबंधित है? अभी मैं बताया हूँ गाइस दल बदल कानून से, तो देखना ही नहीं, बस देखते मान टिक लगा के आगे बढ़ जाइए। तो दल बदल कानून से संबंधित है दसवीं अनुसूची। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, संविधान की छठी अनुसूची इनमें से किस राज्य में लागू नहीं होती है? पहला ऑप्शन है असम, मेघालय, त्रिपुरा, मणिपुर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइज ऑप्शन डी, मणिपुर में लागू नहीं होता गाइज। मैं ट्रिक बताया था गाइज, देखिए मैं ट्रिक आप लोगों को क्या बताया था, ए एम टी एम, ठीक है गाइज। असम, मिजोरम, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, मणिपुर नहीं है गाइज, इसमें मणिपुर नहीं था, मणिपुर मैं बोला था मणिपुर नहीं है गाइज, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, ठीक है गाइज। इसको ट्रिक याद रखिएगा आप, ए एम टी एम, ठीक है गाइज, इसमें मणिपुर नहीं है। ए से असम, एम से मिजोरम, टी से त्रिपुरा और एम से मेघालय, ठीक है गाइज। ये चार राज्य हैं जो कि छठी अनुसूची में है। एसटी की बात करेगा गाइज, ठीक है, लेकिन मणिपुर नहीं, एम से मणिपुर ना करिएगा गाइज, ठीक है। इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, भारत के संविधान की अनुसूची तथा उसके विषय के निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही नहीं है? तो बताना है। चार ऑप्शन है, इसमें एक सही नहीं है। तो पहला ऑप्शन है प्रथम अनुसूची राज्य एवं केंद्र शासित प्रदेश की सूची, तो करेक्ट है गाइस। पहले पहले अनुसूची में क्या है? देश राज्य यूटी के बारे में है। दूसरी अनुसूची निर्वाचन आयोग के अधिकार एवं कार्य, ये गलत है ना गाइस। दूसरी अनुसूची में क्या है? वेतन भत्ते से संबंधित है, तो इसका यही करेक्ट आंसर हो जाएगा अपना। सातवीं अनुसूची क्या है? केंद्र शक्ति, केंद्र और राज्य की शक्तियों को बंटवारा है गाइस। दसवीं अनुसूची दल बदल बिल्कुल करेक्ट है, इसका करेक्ट हो जाएगा बी, बी इसका करेक्ट हो जाएगा क्योंकि गलत दिया हुआ दिया हुआ है गाइस, ठीक है। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारतीय संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची संबंधित है। देखिए ग्यारहवीं क्या है? पंचायती राज से है ना गाइस, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पंचायती राज, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नगर पालिका बारहवीं अनुसूची है, केंद्र एवं राज्य ये सातवीं है, ठीक है गाइस। आप सबको ये आपको याद हो गया होगा, तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक कथन भारत के संविधान की चौथी अनुसूची का सही वर्णन करता है? देखिए गाइस, पहले आप सोचिए चौथी अनुसूची में है क्या, तो चौथी अनुसूची में केंद्र एवं राज्य राज्य का बंटवारा है ना गाइस, शक्तियों का। तो देखिए इसमें संघ तथा राज्य पहला ऑप्शन है, इसमें संघ तथा राज्यों में शक्तियों के विवरण की रूपरेखा अंतर्विष्ट है, तो यही करेक्ट आंसर हो जाएगा गाइस। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट हो जाएगा। जब हमें पढ़ना ही नहीं आगे, जब हमें पता है चौथी अनुसूची में क्या है, केंद्र केंद्र एवं राज्य की शक्तियों का बंटवारा है, तो क्यों अगला, क्यों टाइम वेस्ट करें, टिक मार के आगे बढ़ जाएंगे गाइस। तो आइए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है गाइस, भारतीय संविधान की निम्न दी गई अनुसूची में से कौन सी अनुसूची राज्यों के नामों की सूची तथा राज्य क्षेत्रों का ब्यौरा देती है गाइस? देखिए गाइस, राज्य यूटी देश की बात होगी तो कौन सा अनुसूची आएगा? प्रथम, प्रथम अनुसूची आएगा गाइस, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। दूसरी अनुसूची क्या है? वेतन एवं भत्ते से संबंधित है गाइस। तीसरी शपथ से संबंधित है गाइस। और शपथ किसकी किसकी होती है गाइस? राष्ट्रपति महोदय जी की, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री है, सांसद, विधायक, ये सब शपथ लेते हैं ना गाइस, इनकी शपथ का विवरण है अनुसूची तीसरी में, ठीक है गाइस। तो ये रहा objective question. आशा करते हैं गाइस बहुत ही शानदार तरीके से आप लोगों को समझ में आया होगा। तो जो भी स्टूडेंट हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किए हों तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर क्लिक कर लें गाइस, जिससे हमारी वीडियो को नोटिफिकेशन आप सभी लोगों को सबसे पहले और बहुत आसानी से मिल सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।